दोस्तो नमस्कार, आज हम बताएंगे आपको कि उससाइन काफी दिखे आगया तो इसका नाखून नाखून कॉट्ब काफी लंबा था यह निकल गया है इस प्राशिणन्हें पार्फसन प्राइव चाटzar appreciate के अपने घाव को सही कर लेते है Зब पिर विँ इसके अदर कभी करी कीडे माई गोट पड़ जाते हैं तो इन कीडों को निकालना पड़ता है इसके बाद जो है इसके अंदर इस्प्रे करना पड़ता है या तारपीन का तेल लालना पड़ता है तारपीन का तेल लालने से जो है यह कीडे अपने आप बाहर निकलने लगते हैं और इसको जो है आप बाहर निकाल सकते हैं और इन कीडों को साफ करने के बाद जो है इसमें लगा देज़ी कीजिए किसी चीज के साहिते से और इसके निख सकते हैं और अप्तनी ओपून निकलने लगा है और इसके ने चीज़र स Cloji Member इसाना इ전 दूड़ा टी इसको स्वाइब से जुड़ा मेरें इसको पर ने दो दो रिए जो करें!" कोसिस करिए जएगा कि इसको पहले निकाल दिया जाए पिल्कुल सारे के सारे निकाल लिए जाए उसके बाद फिर से एक बार इस पर इस पर पट्टी कर दी जाए जिससे इस पर धूल मिट्टी वगरा ना लग सके तो आप देख सकते हैं फोटो में दिखाया गया है यह और यह देजिए आप आप यह दो कि अखिए आप यह दो आपको आसानी से पाटिश्ट भी मेडिकल स्टोर मिल जाएगा इसकी हील के नाम से मिलता है यह पूंडूप से हर्बल प्रोड़क्ट है अई रुवेधिक है और देखा बीज़े टीज़ें आप अब दक्का हुआ है जड़ा महगा वी नहीं हाता है और स्कीन में कोई भी समस्या हो इसकीन की वाउंड सी हो सकते हैं आपके एफेमडी भी है खुरपगा मुपगा भी ऐगा familiar काम करता है तो यह आप यूजे करते हैं कोई chemical नहीं है पूझn रूप से हरंबल है तो कोई साइड़्ट नहीं है इसको आप यूज वागार में कावड लिखाता है यह नहीं को पर तूड़ जाता है तो कि इस निके सभीlegt की एक ही दवा है तो वीडियो कैसी लगी लाइक करें कमेंट करें शेयर करें इस चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद